नमस्कार आप देख रहे हैं खमासान.com मैं हूँ आपके साथ दिक्षा भानुवे फिल्म स्ट्राप धर्मेंद्र के बारे में बहुत कम लोगों को ये पता है कि पूर्व लोगसवा अध्यक्ष बलराम जाखड उनके बहुत अच्छे दोस्त है और ये दोस्ती इतनी अच्छी थी कि 2004 में बलराम जाखड को कॉंग्रेस ने चूरू से लोगसवा का टिकेट दिया और भारती जंता पार्टी ने यहाँ पर धर्मेंद्र को मैदान में उताने की कोशिश की लेकिन धर्मेंद्र ने ये कहते हुए इंकार कर दिया कि वे अपने दोस्त के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगे वे उनकी बड़े भाई भी हैं समय ने करवट ले और धिरे धिरे नोबत ये आगे कि बलराम जाखड के बेटे सुनिल जाखड को कॉंग्रेस ने गुरुदास कोर से लोगसवा चुनाव के लिए अपना उमीदवार बना दिया भारती जन्ता पाटी ने भी धरमेंदर के बेटे सनी देवल को यहीं से टिकेट दे दिया सनी देवल कोई धरमेंदर तो थे नहीं जो सुनिल जाखड के सामने चुनाव लढ़ने से इंकार कर दे थे वैसे भी धर्मेंद्र की दोस्ती बलराम जाखर के साथ थी जो अब सुनिल और सनी के बीच नहीं है। ऐसी स्थिती में धर्मेंद्र के लिए सबसे बड़ी परिशानी ये खड़ी हो गई है कि अगर वो अपने बेटी सनी के प्रचार के लिए जाते हैं तो फिर उन्हें अप पहिने वाली बात ही होगी कि धर्मेंद्र इस परिशानी का सामना कैसे करते हैं।